सबसे पहले गणेश जी को नमन। Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे Bhuna Hua jeera। Bhuna Hua jeera बनाने के लिए ये हमने 50 ग्राम जीरा ले लिया है और एक कढ़ाई में इसे डाल देंगे। कढ़ाई जो है थोड़ी सी भारी तले की है। अब इसको हम लो फ्लेम पर चलाएँगे और लगातार चलाते रहेंगे ताकि जीरा हमारा लगे नहीं और जो सिकाई है वो अच्छी हो। चारों तरफ से हमने इसको गोल्डन ब्राउन कर लेना है और खुशबू आने तक हम इसको भूनेंगे। जीरा के फ़ायदे तो अनेक हैं। हम तो जीरे का यूज सुबह शाम रसोई में आलमोस्ट हर सब्जी में ही करते हैं। जीरा में एक अलग ही अपना एक गुण है, स्वाद, खुशबू और साथ में हाजमेदार। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनमें Bhuna Hua jeera यूज़ होता है, जैसे चाट, बड़े, रायता, गोलगप्पे, पापड़ी, दही भल्ले, लस्सी, इन सभी में हम भुने हुए जीरे का यूज़ करते हैं। ये देखिए जीरे का कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज होना शुरू हो गया है। बहुत ही अच्छा जीरा भुनकर तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है और तड़कने की आवाज़ भी आ रही है। ये देखो कितना अच्छा जीरा हमारा भुन गया है। गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है। इस जीरे को हम दूसरे पैन में डाल देंगे ताकि जीरा हमारा जले नहीं और उसे ठंडा करेंगे। और इसको मिक्सी में हमने पीस भी लिया है। ये देखो हमने दरदरा दरदरा ही पीसा है। अगर आपको बारीक पसंद हो तो आप बारीक पीसें। ये इसे अब हम डब्बी में भर कर रख लेंगे और इसको एक दो महीने तक यूज़ करेंगे। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप लाइक करना। आप सभी को मेरा Ram Ram। Thank you so much. Take care.